हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों Dinosaurs के बारे में तो आज बच्चा बच्चा जानता है और जाने भी क्यों ना। नाइनटीन नाइंटी थ्री में आई हुई जुरासिक पार्क मूवी तो लगभग सभी ने देखी है और आज हम आपके लिए लाए हैं उन्हीं जीवों से जुड़े हुए फन फैक्ट्स जिन्हें जानने के इच्छुक बच्चे से लेकर बड़े तक हैं। और वीडियो के लास्ट में इंटरेस्टिंग फैक्ट उन लोगों के लिए जो इस वीडियो को एंड तक देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर टेन, आपको पता है ज़्यादातर Dinosaurs एक हड्डी या सिर्फ एक दांत से ही खोजे गए हैं। नंबर नाइन, Dinosaurs के जो कंकाल थे वो अंटार्कटिका के साथ साथ हर महाद्वीप में पाए गए क्योंकि उस समय महाद्वीप बहुत नज़दीक हुआ करते थे। नंबर एट, क्या आपको पता है Dinosaurs की पढ़ाई करने वाले को पेलियोन्टोलॉजिस्ट कहते हैं। नंबर सेवन, दोस्तों Dinosaurs इस धरती पर सोलह करोड़ साल तक रहे और इंसानों का जीवन काल इसके केवल ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट ही है और ये जिस टाइम में रहते थे उसे मेसोजोइक एरा कहते हैं। ये इसके तीनों पार्ट ट्रायसिक, जुरासिक, क्रेटेशियस में जिंदा रहे। नंबर सिक्स, दोस्तों जुरासिक पार्क फिल्म में Dinosaurs की जो आवाज़ें निकाली गई हैं वो असल में सेक्स करते हुए कछुए की आवाज़ें हैं। नंबर फाइव, ये दिलचस्प बात है, फिल्म का नाम जुरासिक पार्क होने के बावजूद इसमें जो Dinosaur दिखाए गए हैं वो असल में क्रेटेशियस काल के थे। नंबर फोर, ऑर्निथोमाइमस प्रजाति के जो Dinosaurs थे वो उस टाइम के सबसे तेज Dinosaurs थे जो कि सत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ते थे। ये हूबहू आज के शुतुरमुर्ग की तरह दिखते थे। नंबर थ्री, दोस्तों Dinosaur खाने के साथ साथ बड़े बड़े पत्थर के टुकड़े भी खा जाया करते थे क्योंकि ये इनके पेट में रहकर खाना पचाने में मदद करते थे। नंबर टू, फ्रेंड्स आपको जानकर हैरानी होगी कि Dinosaurs को भी इंसानों की तरह dandruff की प्रॉब्लम थी और इसके साथ ही वो सांप की तरह कैंचुली या फिर कहें स्किन भी चेंज कर सकते थे। नंबर वन, क्या आपको पता है Dinosaurs इतने विशाल होने के बावजूद इस धरती के सबसे विशाल जीव नहीं थे। ब्लू व्हेल्स इस धरती पर एग्जिस्ट करने वाली सबसे विशाल जीव हैं जो आज भी जिंदा हैं। चलिए अब जरा बात कर लेते हैं ये एक साथ कैसे विलुप्त हुए। हुआ कुछ ऐसा था, आज से करीब साढ़े छह करोड़ साल पहले एक बारह किलोमीटर चौड़ा उल्का पिंड पृथ्वी से टकराया, जिससे ऐसी शॉकवेव पैदा हुई जिससे पृथ्वी पर उस टाइम मौजूद पचहत्तर परसेंट वनस्पति और जीव, जिसमें Dinosaurs भी शामिल थे, पूरी तरह खत्म हो गए। और एक मजेदार फैक्ट उन लोगों के लिए जो अभी तक इस वीडियो में बने हुए हैं। दोस्तों आपने देखा होगा जब आप ऑफलाइन होते हो तो गूगल क्रोम आपको एक Dinosaurs का गेम दिखाता है। इसका मतलब है कि आप बिना इंटरनेट के Dinosaurs के युग में जी रहे हैं। इस गेम का नाम है ईस्टर एग क्रोम टी-रेक्स। तो कैसा लगा आपको Dinosaurs के बारे में ऐसे मजेदार फैक्ट्स जानकर, कमेंट करके बताइएगा। और ऐसी ही मजेदार वीडियोस देखने के लिए बने रहें हमारे साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में।